जब से टप्पू सेना ने पोपटलाल को माधवी भाभी के साथ हुए स्कैम के बारे में बताया है, तभी से पोपटलाल पूरे टप्पू सेना के साथ मिलकर स्कैमर के पीछे पड़ गया है। हर हाल में पूरी टीम मिलकर स्कैमर को पकड़ने में लग चुके हैं। स्कैमर माधवी भाभी के साथ स्कैम करने के बाद भी इधर उधर बाइक लेकर बड़े आराम से घूम रहा है। उसे अपने पकड़े जाने का कोई डर नहीं है। स्कैमर के ठिकाने का सुराग मिल तो जा रहा है, लेकिन अभी तक स्कैमर हाथ नहीं लगा है।
जिस
इसने स्कैम किया था माधवी भाभी के साथ, उसने मास्क लगा रखा था। अभी बिना मास्क के उसको कोई नहीं देख पाया है। अभी उस स्कैमर का चेहरा किसी ने भी नहीं देखा है। अभी ये देखना बाकी है कि बिना चेहरा देखे उसे कैसे पकड़ पाते हैं पोपटलाल और टप्पू सेना या फिर पुलिस। लेकिन जो भी हो, ये देखने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा जब स्कैमर पकड़ में आ जाएगा और कौन उसे पकड़ पाता है और कौन पकड़ नहीं पाता।
वीडियो।
वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे।